बागी बजरी और बंदूक के लिए कुख्यात धौलपुर जिले में एक बार फिर से डकैतों की गैंग ने बंदूक के दम पर लोगों में भय पैदा करना शुरू कर दिया है। एक समय में आतंक का पर्याय रहे कुख्यात इनामी jagan gurjar ने अपनी गैंग के सदस्यों के साथ आतंक मचाया है। लोगों में डर है कि फिर कहीं बीहड़ आबाद ना होने लगे।
jagan gurjar बीहड़ में दहशत का दूसरा नाम। अभी कुछ दिन पहले ही जेल से बाहर आए पूर्व दस्यु jagan gurjar ने जहां बाड़ी में आतंक मचाते हुए कस्बे के मुख्य बाजार में आधा राउंड फायर किए, तो वहीं लोगों के साथ मारपीट की, जिससे तीन लोगों को चोटें आईं। कई हथठेलों और दुकानों से सामान फेंक दिया।
यूं तो चंबल के बीहड़ों में बागी पनपते रहे हैं, कभी व्यवस्था के खिलाफ आक्रोश तो कभी अति जातिवादिता के संघर्ष के चलते वहां लोगों ने बंदूकें थामी। लेकिन गांधीवादी नेता सुब्बा राव द्वारा किए गए आंदोलन के बाद बड़ी संख्या में ऐसे डकैतों ने जो व्यवस्था से खिन्न होकर या किसी अन्य वजह से बंदूक थामी थी, अपना हथियार रख दिया। कहा जाने लगा कि चंबल के बिहड़ों में अब दस्यु ना के बराबर रह गए हैं। लेकिन उसी दौरान कुछ शातिर लोगों ने वहां उन बिहड़ों को अपनी शरणस्थली बना लिया।
jagan gurjar ने एक बार फिर बसई डांग थाना इलाके के करण सिंह का पुरा में दहशत फैलाते हुए एक परिवार की महिलाओं के साथ न सिर्फ मारपीट की, बल्कि आरोप है कि महिलाओं को निर्वस्त्र कर गांव में घुमाया गया। बताया जा रहा है कि jagan gurjar जब इनामी दस्यु होने के बाद फरारी काट रहा था, तब इस गांव के रहने वाले भीखाराम से उसकी मुखबिरी का शक होने के चलते रंजिश हो गई, लेकिन बाद में शक दूर होने के बाद सुलह हो गई और jagan gurjar ने पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया और जेल चला गया।
तत्कालीन मुख्यमंत्री के महल को उड़ाने की धमकी भी दी। इस पर दस लाख का इनाम घोषित हुआ। लेकिन इस बीच ये शातिर जगन समझ गया था कि शायद पुलिस के गन पॉइंट पर हैं, इसलिए एक प्लानिंग शुरू कर दी और अपने आप को सुधरने की बात करता रहा। उस वक्त बहुत सारे पत्रकारों से ये कोशिश कर रहा था संपर्क करने की। उसी वक्त मुझे भी इसने अप्रोच किया, एक फ़ोन कर ये इच्छा जताई कि वो सुधरना चाहता है। हमने तमाम चीज़ें खंगाली, उस वक्त कोई ऐसा हरकत भी ये नहीं कर रहा था और ऐसा लग रहा था कि वाकई ये बदलना चाहता है। और कहते भी हैं कि सुधरने का एक मौका सबको मिलना चाहिए। उस वक्त ये आत्मसमर्पण को तैयार हो गया। हालांकि उस वक्त भी ये मांग कर रहा था कि इसे एक बंदूक मिले जो लाइसेंस शुदा हो। हालांकि जब हमने इनसे पूछा कि जब अपराध की पगडंडियाँ छोड़ रहे हो तो फिर ये हथियार क्यों, तो इसने आत्मसुरक्षा की बात कही। हालांकि वैसा कुछ नहीं हुआ, इसने आत्मसमर्पण किया कैमरी में।
सचिन पायलट उस वक्त वहां मौजूद थे और सचिन पायलट के पैरों में हथियार रखकर इसने कहा कि मैं जो है अब अपराध जगत को छोड़ना चाहता हूं, सुधरना चाहता हूं। पुलिस वहां पर मौजूद थी, इसकी गिरफ्तारी हुई, ये जेल आ गया।
लेकिन दो दिन पहले जब उस परिवार के पुरुष काम से बाहर गए हुए थे और घर में सिर्फ महिलाएं थीं, आरोप है कि तभी पूर्व दस्यु jagan gurjar अपने कुछ साथियों के साथ गांव में आया और महिलाओं के साथ मारपीट की, उन्हें निर्वस्त्र कर गांव में घुमाया गया। पीड़ितों के द्वारा जब इसकी सूचना बसई डांग थाना पुलिस को दी गई तो पुलिस मौके पर पहुंची और घायल महिलाओं को उपचार के लिए बाड़ी चिकित्सालय में भर्ती कराया गया, जहां उनका इलाज जारी है। पुलिस की ओर से आरोपी की तलाश की जा रही है, लेकिन पीड़ितों की आप बीती रोंगटे खड़े करने वाली है।
हमें मारपीट करी है, भीतर कोठे में ते सोती खींची है और मेरे कपड़ा लत्ता सब फेंक के नहीं और मैं बंदूकों का बुदाई हुए ठाड़ी करके फिर पूरे गांव में मार तो गयो, जहीं ते रोड गए करके नहीं ले गए, बित्ते मार तो आयो ऊपर ते।
मेरी घरवाली को घर में से जगन डकैत ने खींच के और नंगन करके कपड़ा वस्त्र उतार के और मारपीट की, बेइज्जती की और बेइज्जती करके फिर दूसरी मेरी भतीज बहू को पकड़ के और नंगन करके एक मंगल सूट और कानन की जो इनको चीर ले गया और लूटपाट कर ले गया घर में से और लेडी बहुत मारी। हम गाँव हम गांव छोड़ने को तैयार हैं, हमारी सुरक्षा की जाए। हमारी बारह साल, मेरी भिखाराम मेरा नाम है, मेरी पुरानी रंजिश थी बारह साल पुरानी, वैसी थोड़ी ज़्यादा कोई रंजिश नहीं थी। फिर बाद में मेरा वहाँ का सुलह हो गया, राजीनामा हो गया, फिर कोई रंजिश नहीं थी।
करीबन तीन बजे आया है अपने मतलब दोस्तों के साथ दारू पी के, और वे चार लोग थे और यहाँ पे आकर मेरी माँ, मेरी भाभी, मेरी चाची उसको नग्न करके ले गया है और सब बहुत बेइज्जती की है, कपड़ाहीन वस्त्र उतार के और पूरे गांव में डलाया है।
हम गांव को छोड़ना चाहते हैं।
ऐसा हम गांव को छोड़ने के लिए तैयार है। हमारे बच्चे भी परेशान हैं। हमने रात में बच्चों को जंगल से ढूंढ ढूंढ के लाए हैं, प्यासे बच्चे बहुत बेहाल हो गए हैं, बेहोश पड़े रहे हैं, देख देख के लाए हैं, बहुत दुखी है।
jagan gurjar वही इनामी डकैत जिसने गुर्जर आंदोलन के दौरान तत्कालीन मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के धौलपुर स्थित पैलेस को उड़ाने की धमकी दी थी। इस डकैत के आतंक के बाद जहां पुलिस हरकत में आई, वहीं चारों तरफ पूर्व दस्यु की तलाश में छापेमारी की कार्रवाई की गई। घने जंगलों में खासकर ऐसे रास्तों पर जहां से दस्यु एम पी की सीमा में प्रवेश कर जाती है। पुलिस और क्यू आर टी की टीम कल कॉम्बिंग कर रही है और कल टीम का सामना बीती शाम को दस्यु गिरोह से हो गया, जहां दोनों ओर से जमकर फायरिंग हुई। डकैतों और पुलिस की मुठभेड़ में लगभग पांच दर्जन फायर भी हुए। वहीं जिला पुलिस अधीक्षक भी पल पल की अपडेट ले रहे हैं। साथ ही दस्यु जगन और उसके भाइयों के साथ साथ गिरोह के ऐसे सदस्यों की तलाश की जा रही है जो कभी इस गैंग से जुड़े रहे हैं।
ऐसे ही एक आरोपी अवतार सिंह को पुलिस ने हिरासत में लिया है। पुलिस अन्य सूत्रों के हवाले से भी इस गैंग की तलाश कर रही है। जिला पुलिस अधीक्षक की माने तो फिलहाल दस्यु jagan gurjar और उसके गिरोह के सदस्य कल हुई मुठभेड़ के बाद एम पी की सीमा में निकल गए हैं, जिसके चलते एम पी की पुलिस से भी इस पूरे ऑपरेशन में मदद ली जा रही है।
कॉम्बिंग की जा रही है। रात भी हमने पूरा डांग को कॉम्बिंग किया है। इनके जहाँ छुपे होने की संभावना थी वहाँ पर कल दबिश दी है, वहाँ मुठभेड़ भी हुई है इनसे। करीब पचास साठ राउंड फायर हुए हैं दोनों तरफ से। उसमें अंधेरा होने के कारण उसका फ़ायदा उठा करके ये चंबल पार करके एम पी में भाग गए हैं। रेगुलर हमारी कॉम्बिंग चल रही है। आर ए सी की हमारी दो कंपनियां लगी हुई हैं, क्यू आर टी लगी हुई है और हमारे S H O Basai Dang, S H O Badi ये रेगुलर कॉम्बिंग कर रहे हैं। मैं रेगुलर डांग में जनसंपर्क भी साध रहा हूँ लोगों से ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा सूचना मिले और मैं पूरे ऑपरेशन को मॉनिटर भी कर रहा हूँ और जल्दी ही हम इसको पकड़ लेंगे।
jagan gurjar के द्वारा करण सिंह का पुरा में हुए इस कांड के बाद जहां गांव में दहशत का माहौल है, वहीं गांव में रहने वाले बच्चे और महिलाओं का डर के मारे बुरा हाल है। ग्रामीण दस्यु के भय से गांव में नहीं रुकने की बात भी लोग कर रहे हैं। हालांकि घटना के बाद से ही पुलिस की अलग अलग टीम गांव के अलावा जहां भी जगन के मूवमेंट की संभावना है वहां कॉम्बिंग कर रही है। साथ ही ग्रामीणों की सुरक्षा के लिहाज से गांव में पुलिस की ओर से चार एक का सशस्त्र जाब्ता तैनात किया गया है। वहीं संबंधित थाना पुलिस लगातार गश्त कर रही है। जगन कितना खूंखार है इसको जानना जरूरी है। चंबल घाटी में यह आतंक का पर्याय रहा है। दो दर्जन हत्याओं सहित कई और मुकदमे इस पर दर्ज हैं। लूटपाट, हत्या का प्रयास, मुठभेड़, चौथ वसूली जैसे सत्तर मुकदमे दर्ज हैं। दो हज़ार नौ में कांग्रेस नेता सचिन पायलट की मौजूदगी में आत्मसमर्पण किया था। जगन की पत्नी ने धौलपुर विधानसभा का उपचुनाव भी लड़ा। जगन ने फिर कई वारदातों को अंजाम दिया। भरतपुर आई जी के समक्ष फिर से सरेंडर किया। एक बार फिर अपराध के रास्ते पर चल निकला। तत्कालीन सी एम वसुंधरा राजे का महल उड़ाने की धमकी दी थी। उन्नीस सौ चौरानवे में जगन ने बंदूक उठाई, एक व्यक्ति की हत्या करके डकैत बना। उन्नीस सौ चौरानवे में बंदूक उठाकर बीहड़ में फरार हो गया। दो हज़ार एक में एस पी बीजू जॉर्ज जोसेफ के सामने हाजिर हुआ। दो हज़ार पाँच में छूटने के बाद फिर से डकैत बन गया। इसके गिरोह में प्रेमिका और तीन भाई लाल सिंह, पान सिंह और पप्पू शामिल हैं। जेल से छूटकर प्रेमिका बच्चे के साथ जीवन यापन कर रही है। दो भाई लाल सिंह और पान सिंह गुर्जर जेल से रिहा हो गए। जगन का सबसे छोटा भाई पप्पू शुरू से ही फरार है। राजस्थान पुलिस ने पप्पू पर पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित किया है।
शायद ये सब कुछ स्क्रिप्टेड था और इसे लग रहा था कि यदि इसने आत्मसमर्पण नहीं किया तो पुलिस से बच नहीं पाएगा। उसके बाद जेल चला गया। जेल में से कहा जाता है कि इसके भाई के सहारे इसने गवाहों को सरेंडर कराने की कोशिश की। कितना कामयाब हुआ, एक बार फिर बाहर आया और फिर इसने यही काम शुरू कर दिया। इस बार धौलपुर, भरतपुर और करौली तक ये पहुंच गया था।
हालांकि फिर पुलिस का प्रेशर बना तो फिर इस शातिर अपराधी ने आत्मसमर्पण का सहारा लिया। इस बार आई जी मालिनी अग्रवाल को अप्रोच किया और आई जी और तत्कालीन एस पी केसर सिंह शेखावत के समक्ष इसने आत्मसमर्पण कर दिया। लेकिन एक बार फिर jagan gurjar उसी राह पर है। jagan gurjar एक बार फिर धौलपुर में आतंक मचा रहा है। पुलिस को एक बार फिर वो गच्चा देने में कामयाब भी रहा है। लेकिन हर अपराधी का और अपराध का अंत निश्चित है, ये बात जगन को शायद समझ नहीं आ रही है। कहते भी हैं हर हथेली है खून से तर और पहले से ज़्यादा बेकरार। देखना है इन सूखे किवाड़ों पर इन दस्तकों का असर होता है कब।
कहा जाता है कि जगन ने बेटी के हाथ पीले करते वक्त कसम खाई थी कि अपराध की दुनिया से तौबा कर देगा। जानकार बताते हैं कि जगन ने अपने भाई की बेटी को गोद ले लिया था, जिसकी साल दो हज़ार दस में शादी हुई। इसमें जगन जेल से कड़ी सुरक्षा के बीच गांव पहुंचा था और बेटी के हाथ पीले करते समय अपराध की दुनिया से तौबा करने की कसम खाई थी। जगन का खौफ इतना था कि गांव में लंबे अरसे तक कोई शादी नहीं हुई थी। गांव लगभग खाली हो चुका था। करीब एक दशक बाद दो हज़ार दस में गांव में जगन की ही बेटी की शादी हुई थी। लेकिन jagan gurjar एक बार फिर उसी रास्ते पर लौट पड़ा है, चल पड़ा है बीहड़ों की ओर। लेकिन उसे क्या पता कि पुलिस भी उसके पीछे पीछे चल रही है और न जाने पुलिस की कौन सी गोली पर जगन का नाम लिखा हुआ है।
बागी बजरी और बंदूक के लिए कुख्यात धौलपुर में एक बार फिर दस्युओं का आतंक सिर चढ़कर बोल रहा है। दो दिन पूर्व पूर्व दस्यु jagan gurjar ने एक बार आज फिर आतंक फैलाया और बसईडांग थाना इलाके के गांव करण सिंह का पुरा में जमकर उत्पात मचाया। साथ ही महिलाओं को निर्वस्त्र कर उन्हें गांव में घुमाया, इसके साथ मारपीट की, जिसके बाद से ही पूरे गांव में दहशत का माहौल है। हालांकि पुलिस की ओर से अतिरिक्त पुलिस बल गांव में तैनात कर दिया गया है, वहीं चारे का जाब्ता भी स्थापित कर दिया गया है। जिला पुलिस अधीक्षक खुद मॉनिटरिंग कर रहे हैं और ग्रामीणों को भी आश्वस्त कर रहे हैं कि अब आगे से दस्यु का आतंक इधर नहीं देखने को मिलेगा। कैमरामैन अभिषेक के साथ विनोद तिवारी, करण सिंह का पुरा, धौलपुर।